SplrltUaL WoRlD में आप सभी का स्वागत है। सपने में शिव जी के साथ के परिवार को देखना या शिव जी के साथ माता पार्वती, गणेश जी और कार्तिकेय नंदी जी को साथ में देखना। हमें सपने क्यों आते हैं? सपने आने के पीछे कारण है, हमारा जो शरीर है पंचभूत तत्वों से मिलकर बना होता है। पंचभूत तत्व से मिलकर प्राण शक्ति भी बनती है। प्राण शक्ति के ऊपर ही आत्मा का वास होता है। जब हम निद्रा अवस्था में होते हैं तो हमारा शरीर सो जाता है, परंतु हमारी आत्मा जागृत अवस्था में रहती है और वह ब्रह्मांड पे विचरण करती है। हमारी आत्मा के कारण हमारा मस्तिष्क जो तीन टाइप का होता है, चेतन, अति चेतन, अतिचेतन और चेतन, जो हमारे भूतकाल में और वर्तमान काल में जो हम कार्य करते थे या कार्य कर रहे हैं उसको जोड़कर एक समुचित फल के रूप में हमें संकेत देता है कि हमारा भविष्य कैसा होगा। अगर हम अच्छे कर्म करते हैं तो शुभ सपने आएँगे और बुरे कर्म करते हैं तो हमें अशुभ सपने आएँगे। तो शिव जी के ये परिवार को देखना सपने में, यह एक अत्यंत शुभ सपना है। यह आपकी आध्यात्मिक उन्नति को प्रदर्शित करता है। शत्रुओं का नाश करने वाला सपना है, विपत्तियों को नाश करने वाला सपना है, परिवार में मधुरता का संचार करने वाला सपना है, समाज में आपकी मान सम्मान को बढ़ाने वाला सपना है, आप जो कार्य कर रहे हैं उस कार्य को पूर्ण करने वाला सपना है और साथ ही आपको धन लाभ भी होगा इस सपने के माध्यम से। अगर इस सपने को और अधिक सकारात्मक बनाना चाहते हैं तो भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का ध्यान करें, ओम नमः शिवाय का जाप करें, ताकि यह सपना और अधिक सकारात्मक हो और भविष्य आपका सुखमय हो। अगर यह वीडियो अच्छी लगी हो तो SplrltUaL WoRlD को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। कमेंट के माध्यम से बताइए कि यह वीडियो कैसी लगी और अगर इससे संबंधित कोई और सपना देखते हैं तो उसे कमेंट के माध्यम से बताने की कृपा करें। भगवान आप सभी के जीवन को खुशहाल बनाए, आपको मार्गदर्शन दे। धन्यवाद।